हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज आप सभी के साथ इस वीडियो में ग्रुप वन और CA final में मई 24 नवंबर 24 में क्या ऐड हुआ है, क्या डिलीट हुआ है, उसको शेयर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है जिनका ग्रुप वन पेंडिंग है CA final का। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, लाइक भी कर देना, जिससे कि ये रिलेवेंट वीडियो सभी सीए स्टूडेंट्स जिनका ग्रुप वन पेंडिंग है वो फटाफट पहुंच जाए और उनके पास एग्जैक्ट एंड रिलायबल इंफॉर्मेशन हो। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं CA final financial reporting FR में क्या ऐड हुआ है, क्या डिलीट हुआ है। एडिशंस हुए हैं आपके professional and ethical duty of CA और अकाउंटिंग एंड टेक्नोलॉजी, ये दो चैप्टर्स ऐड हुए हैं। और डिलीट हुआ है integrated reporting and CSR। Integrated reporting and CSR का क्वेश्चन आता था जो कि स्ट्रेट फॉरवर्ड हुआ करता था बिल्कुल ही, और इजी भी था। बट आईसीएआई ने ये दो जो ऐड करें आपके लिए, ये भी इजी हैं, ऐसे कोई ज़्यादा टफ नहीं है, तो इन्हें ज़रूर तैयार करके जाना। आईसीएआई मई 24 नवंबर 24 में पूछेगा, क्योंकि आईसीएआई जब भी अपने आरटीपीज के थ्रू या कोई कोर्स में ऐड, ऐड या डिलीट होता है ना, तो वहाँ से क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। तो ये ज़रूर करके जाना है आपको, चाहे वो एफ आर ओ, ए एफ एम हो या फिर ऑडिट हो। अब जो आपके नए एडिशन हुए हैं वहाँ पे, वो आप आईसीएआई की मॉड्यूल कहाँ से रेफर करोगे? आईसीएआई के मॉड्यूल में चैप्टर नंबर 16 और 17 ये दो ऐड हुए हैं, और बाकी आप अपना पुराने तरीके से ही वहीं से कवर कर सकते हो। अब नेक्स्ट आ जाते हैं ए एफ एम में आ जाते हैं। जो आपका पहले एस एफ एम था अब वो ए एफ एम हो गया है। इसमें सबसे बड़ा चेंज जो ये है कि पहले एस एफ एम था तो उसमें एस लगा हुआ था, इसमें अब ए लग गया है। ऐसा कोई खास बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज नहीं आया है। कुछ पुराने थे जो पहले हटा देते, न्यू कोर्स जब आया था तो उन्हीं को ही ऐड करा है बेसिकली। इसमें एडिशन हुए हैं एक तो एडवांस कैपिटल बजटिंग डिसीजंस के अंदर जो चैप्टर आप पहले भी पढ़ते थे, लेकिन अब इसमें थोड़ा सा और ऐड हुआ है, प्लस बिजनेस वैल्यूएशन ऐड हुआ है। और बिजनेस वैल्यूएशन बहुत अच्छा चैप्टर है, ये आगे आपके लिए मतलब आफ्टर कंप्लीटिंग योर सीए तब भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सो ये आईसीएआई का चेंज बहुत ही अच्छा चेंज है। और ये आईसीएआई के मॉड्यूल, मॉड्यूल में आप कहाँ से रेफर करोगे? चैप्टर नंबर 3 एंड 13। अब जो सबसे ज़्यादा चेंज आया है, या कह लो कि आईसीएआई के कोर्स में जो ग्रुप वन में जो ड्रास्टिक चेंज आया है आपके ऑडिट सिलेबस में आया है, बट ये ज-, जो चेंज आया है ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट है स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि इसमें सिलेबस देखा जाए तो बहुत ज़्यादा कम हुआ है पहले से। जो एड ऑन्स तो अभी भी हुए हैं लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा रिलेवेंट, पहली बात तो जो मार्केट में रिलेवेंट है जो आपकी डिमांड में है, उन सब चीज़ को ऐड करा गया है बेसिकली, जो आपको आफ्टर सीए बनने के बाद भी हेल्प करेगा। और जो कुछ ऐसी चीज़ें थी जो कि इम्पोर्टेंट तो थी लेकिन इतनी खास इम्पोर्टेंट नहीं थी, वो अच्छा हुआ डिलीट हो गए, क्योंकि ये और कुछ नहीं, बुक को हैवी करते थे, माइंड को प्रेशर और करते थे। ये अच्छा ही हुआ डिलीट हो गया। तो एडिशंस में आपके ऐसे 800 की सीरीज ऐड हुई है, इसमें ऐसे 800, 805, 810 ये ऐड हुए हैं। अब जो ऐसे 800 है आपका, इसमें audit of financial statement with special framework, ऐसा कोई बहुत ये नहीं है कि अगर आप खुद से भी पढ़ोगे ना इसे बड़े आराम से कर लोगे। ऐसे 805 में audit of single financial statement या अकाउंट आइटम को जो सिंगल ट्रांजैक्शन के ऊपर ऑडिट उसका। 810 में रिपोर्टिंग ऑफ समरी फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ऐसा कोई खास वो नहीं है कि आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा, अगर आप सेल्फ भी पढ़ते हो ना तो आराम से हो जाता है। और S R E, S A E, S R S ये बिल्कुल ही सिंपल है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। और जो ये मतलब जो फ्यूचर रिपोर्टिंग से रिलेटेड है, ये दो चैप्टर जो हैं एक ही साइड एक ही साथ दे रखे हैं बुक में आपके। चैप्टर नंबर 18 आईसीआई का जो रेफर करना है वहाँ से मॉड्यूल आपको, environment, social governance, E S G and sustainable development goals, तो एस डी जी, ये मतलब आगे जो आपकी रिपोर्टिंग होगी इस बेसिस पे भी एक रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स बनेंगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा करा आईसीआई ने, ये आपके कोर्स में ही ऐड कर दिया। अब Deletions जो हैं आप एक बार देख लो। Deletions में आपका इंश्योरेंस ऑडिट डिलीट हो गया। इसमें ये इतना वास्ट सिलेबस था ये वाला, इसका जो चैप्टर था इंश्योरेंस ऑडिट का सौ एक सौ बीस पेजेस का था पहले, अब ये बिल्कुल ही हट गया। कंपनी ऑडिट हट गया बट लेकिन उसमें कारो अभी भी है। 143 की जो फ्रॉड रिपोर्टिंग होती है कि आपको सेंट्रल गवर्नमेंट को रिपोर्ट करना होता है 1 करोड़ एंड अबव, उसकी रिपोर्टिंग अभी भी है एग्जाम्स में। अब डिलीट क्या हो गया है, ऑटोमेटेड एनवायरनमेंट डिलीट हो गया, audit committee and corporate governance ये भी डिलीट हो गया है। साथ ही साथ इसमें एक चीज़ और नोट करना रह गया है, सेबी लोडर जो है वो भी डिलीट हो गया है। Plus management and operational audit ये भी डिलीट हो गया, peer review and quality review ये भी डिलीट हो गया है, ऑडिट अंडर फिस्कल लॉस ये भी डिलीट हो गया है। तो आपका देखा जाए तो जिन स्टूडेंट्स का ओल्ड से न्यू में कन्वर्जन हो रहा है उन्हें पता होगा कि इसमें कितनी माता चप्पी हुआ करती थी, अब वो ख़त्म हो गई है। सो, ये video group one CA final की थी, जो क्या ऐड हुआ है क्या डिलीट हुआ है। होपफुली आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी, बहुत ही ज़्यादा रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन मिलेगी इस चैनल पे आपको। तो इस चैनल को ज़रूर से लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कर देना। बाय।